आज हमारा चैप्टर 12 का लेक्चर नंबर 17 है, जिसमें हमने दो टॉपिक्स डिस्कस करने हैं, जिनमें से एक तो एक शॉर्ट क्वेश्चन है जिसका नाम है electric polarization of dielectrics, और दूसरा एक लॉन्ग क्वेश्चन है जिसमें हम energy stored in capacitor discuss करेंगे। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं electric polarization of dielectric. इसके लिए फर्ज कर लें मेरे पास एक चार्ज्ड कैपेसिटर है। चार्ज्ड कैपेसिटर का क्या मतलब है कि मेरे पास जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है ना, उसमें से एक प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज और दूसरी प्लेट पर नेगेटिव चार्ज स्टोर कर दिया गया। फिर मैंने क्या किया, मैंने ये जो बैटरी लगाई थी ना, जिसकी मदद से मैंने कैपेसिटर को चार्ज किया था, इस बैटरी को मैंने रिमूव कर दिया। अब देखें इन दोनों प्लेट्स के दरमियान एक electric field डेवलप हो चुकी है, जिसकी डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव से नेगेटिव प्लेट की तरफ। अब हमने पता क्या करना है, हमने इन दोनों प्लेट्स के दरमियान एक डाई इलेक्ट्रिक मीडियम रख देना है। मैं अभी इस टॉपिक के बिल्कुल एंड पे जाके आपको डाई इलेक्ट्रिक मीडियम की डेफिनेशन भी बताऊंगा। तो डाई इलेक्ट्रिक मीडियम हमने यहां रख दिया। अब होता यह है कि डाई इलेक्ट्रिक मीडियम, जाहिर बात है ये एक इंसुलेटर है और एक कोई भी मटेरियल है, हर मटेरियल जो है वो एटम या मॉलिक्यूल से मिलके बना है। अब जाहिर बात है इसमें भी एटम्स या मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं। जब तक हमने इसको प्लेट्स के दरमियान, चार्ज्ड प्लेट्स के दरमियान नहीं रखा था, तब तक इसके जो एटम्स हैं ना, या इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं, उनका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे के साथ मिक्स अप था। मिक्स अप से मुराद ये है कि जो इलेक्ट्रॉन्स का नेगेटिव चार्ज है और जो अंदर न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स हैं उनका पॉजिटिव चार्ज है, इनका जो एवरेज पॉइंट था ना, वो एक दूसरे के साथ कोइंसाइड कर रहा था। यानी आप ये कह लें कि ये पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे के करीब करीब थे और ऑन the average हम कह सकते हैं कि इनका जो सेंटर है वो एक दूसरे के साथ ओवरलैप कर रहा है। कहने का मतलब ये है कि रिजल्टेंट कोई चार्ज यहां पर अपीयर नहीं हुआ हुआ, ठीक है। आ, लेकिन जैसे ही हमने एक्सटर्नल electric field के दरमियान इस डाइइलेक्ट्रिक को रख दिया तो पता क्या होगा, जो पॉजिटिव प्लेट थी ना, पॉजिटिव प्लेट इस डाइइलेक्ट्रिक के एटम्स के अंदर जो नेगेटिव पोर्शन है ना, यानी जो नेगेटिव चार्ज है, उसको अपनी तरफ खींचेगी और इस तरफ जो नेगेटिव प्लेट थी ना, वो उन एटम्स या मॉलिक्यूल्स के पॉजिटिव चार्ज को अपनी तरफ खींचेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, एटम्स या मॉलिक्यूल्स के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज थोड़ा सा एक दूसरे से फासले पे हो जाएगा, यानी दोनों के दरमियान थोड़ा सा डिस्टेंस पैदा हो जाएगा।
इसे कहते हैं डायपोल, यानी equal and opposite charges when placed at some distance, uh, form an electric dipole. इसका मतलब है ये जो dielectric है ना, इसके अंदर ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की जो सेपरेशन हुई है, इसके नतीजे में एटम या मॉलिक्यूल्स ने electric dipole की शक्ल इख्तियार कर ली है। मैं दोबारा अपनी बात को रिपीट कर रहा हूं, उस तरफ पॉजिटिव प्लेट थी, इस तरफ नेगेटिव प्लेट थी, तो dielectric का जो नेगेटिव चार्ज है वो उस तरफ चला गया पॉजिटिव प्लेट वाली साइड पे, और पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव प्लेट वाली साइड पर आ गया, जिसका मतलब ये है कि अंदर छोटे-छोटे डायपोल्स बन गए हैं, इलेक्ट्रिक डायपोल्स बन गए हैं। और इसी electric dipole बनने के फिनोमिना को बोलते हैं electric polarization. यानी हम electric polarization को इस तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि जब भी किसी dielectric को एक्सटर्नल electric field के अंदर रखा जाएगा तो इसके अंदर डायपोल्स पैदा हो जाएंगे, and this phenomena is called electric polarization. और इस वक्त जो dielectric की सिचुएशन है ना, जिसके अंदर डायपोल्स बन चुके हैं, इस, अ, हालत में dielectric को बोलते हैं, अ, that this dielectric has been electrically polarized. Polarized का मतलब क्या हुआ कि इसका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज थोड़ा सा डिस्प्लेस हो चुका है। मैं फिर अपनी बात को, इस पूरी सिचुएशन को रिपीट कर रहा हूं, गौर से इस चीज को अंडरस्टैंड कीजिएगा। अब हम इससे अगला एक पॉइंट जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। देखें, उस तरफ पॉजिटिव प्लेट थी, इस तरफ नेगेटिव प्लेट थी, ओके। और जो डायपोल्स, अ, बने, इलेक्ट्रिक डायपोल्स, उनका नेगेटिव पार्ट उस तरफ है और पॉजिटिव पार्ट इस तरफ है। अब गौर करें, जो एक्सटर्नल electric field थी उसकी डायरेक्शन क्या थी? पॉजिटिव से नेगेटिव प्लेट की तरफ, यानी मेरी तरफ। लेकिन डायपोल्स बनने के बाद जो dielectric के अंदर एक अपनी electric field डेवलप हो गई है, गौर करें उसकी डायरेक्शन क्या होगी? पॉजिटिव से नेगेटिव, आ, डायरेक्शन की तरफ। यानी डायपोल का जो electric dipole का पॉजिटिव पार्ट है वो तो इस तरफ है, मेरी तरफ है, और नेगेटिव पार्ट दूसरी तरफ है। तो इसलिए electric dipole के अंदर जो electric field डेवलप हुई है इसकी डायरेक्शन ये होगी। और एक्सटर्नल electric field की डायरेक्शन क्या थी? मेरी तरफ थी। डायपोल्स की electric field की डायरेक्शन क्या है? मेरे से अवे। अगर मैं इस electric field को E प्राइम का नाम दे दूं और एक्सटर्नल electric field को E का नाम दे दूं तो बताएं एक्सटर्नल electric field के असर में कमी नहीं होगी। क्यों कमी होगी? क्योंकि जो डायपोल्स की electric field है वो एक्सटर्नल electric field को अपोज कर रही है। इसका मतलब है हम कह सकते हैं resultant electric field is less. Resultant electric field में थोड़ी सी कमी हो गई है, हैज बीन डिक्रीज्ड। ठीक हो गया। अब हम अगला एक छोटा सा पॉइंट डिस्कस करते हैं। आपने ये तो पढ़ा था कैपेसिटेंस के बारे में। Capacitance is equal to Q divided by V.
और V का हमने एक रिलेशन बनाया था, V is equal to E into D. D is the distance between the plates and E is the resultant electric field between the plates. आप गौर कीजिए, जब हमने dielectric को दरमियान में रखा तो dielectric क्या हो गया? Dielectric पोलराइज हो गया। और इसके पोलराइज होने के बाद क्या हुआ? रिजल्टेंट electric field में कमी आई। तो ये वाली जो इक्वेशन आप देख रहे हैं इसके मुताबिक electric field में कमी आने से पोटेंशियल डिफरेंस में भी कमी आएगी, और पोटेंशियल डिफरेंस में कमी आने से वो जो मैंने ऊपर रिलेशन लिखा है C is equal to Q over V, potential में कमी आने से इस रेशियो में इजाफा हो जाएगा, क्योंकि नीचे छोटी वैल्यू आप पुट कर रहे हैं। Q over V, ये जो रेशो है इसमें इजाफा होने का क्या मतलब है कि कैपेसिटेंस में इजाफा हो जाएगा। तो आज हमने ये सीख लिया कि एक्चुअली वो जो पिछले टॉपिक में हम पढ़ रहे थे कि दरमियान में डायलैक्ट्रिक मीडियम रखने से कैपेसिटेंस में क्यों इजाफा होता है, तो हमें समझ आ गई कि इसलिए इजाफा होता है क्योंकि dielectric के अंदर electric polarization का फिनोमेना हो रहा होता है, और electric polarization की वजह से एक्सटर्नल electric field में कमी आती है, जिसकी वजह से पोटेंशियल में कमी आती है, जिसकी वजह से कैपेसिटेंस में इजाफा हो जाता है। तो ये था रीजन, इस बात की रीजन कि कैपेसिटेंस में क्यों इजाफा होता है dielectric को अंदर पुट करने से। तो ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, आपसे शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे इसको पूछा जा सकता है। इसके अलावा एमसीक्यूज में ये जो पॉइंट्स मैंने आपको डिस्कस किए हैं आपके साथ, ये भी पूछे जा सकते हैं। अब हम देखें गौर से, अपनी वो पूरी डिस्कशन को रिवाइज करें अपने माइंड में, क्या अब हम इलेक्ट्रिक आ, जो ये जो dielectric है इसको डिफाइन करने की पोजीशन में नहीं आ गए। देखिए dielectric इज एक ऐसा इंसुलेटर है जिसके अंदर डायपोल्स पैदा किए जा सकें। देखें इसके अंदर डायपोल्स पैदा किए जा सकते हैं ना, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव जो चार्ज है उसको थोड़ा सा डिस्प्लेस किया जा सकता है। लेकिन ऐसा इंसुलेटर जिसमें dielectric पैदा नहीं ना किए जा सकते, उसको आप डायलैक्ट, जिसमें डायपोल पैदा नहीं ना किए जा सकते, उसे आप dielectric नहीं कह सकते। ठीक है, अ, हम dielectric को इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं कि ये एक ऐसा इंसुलेटर है जो एक्सटर्नल electric field को अपोज कर रहा है। यहां भी ऐसा ही हुआ था, जब अंदर डायपोल्स बन गए थे तो इसने एक्सटर्नल electric field को अपोज करना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से फाइनली कैपेसिटेंस में इजाफा हुआ। तो ये था आपका electric polarization का एक छोटा सा ओवरव्यू।